क्यों कहते हैं जो बच्चा बार-बार बिमार पढ़ रहा हो बार-बार सरजी हो रही हो बार-बार बिमार पढ़ रहा हो खासी चल रही हो बार-बार हास्पिटिल लेकर भंगना पढ़ रहा हो बच्चे को छोटा सागर बच्चा है आठ साल के अंदर बच्चा है और बिमार जादा पढ़ रहा है तो आटे का दिया मनाओ चार बत्ती रखो उसमें तिली का तेल डालो अवदूतिश्वर महादेव का नाम लेकर बच्चे के उपर से 21 बार उतारो और किसी चुरहय पर ले जाकर रख दो जिंदगी में बच्चा कभी बिमार नहीं पड़ेगा बच्चा सौस्त आणन्द में रहा है आंन्द में रहा है और स्वस्त की मूलता क्याए और वैसे भी पर्थम सुख अरे बोलो तो निरोगी गर का प्रथम सुख निरोगी काया बैचि व्यक्ति अगर धन की मूलता नहीं है साफ पैसा अपनी जगा पर पर फिर निवय दन करता ہूं ध अपनी जगापर पढ़ा है सबसे पहला है परिवार में सब स्वस्थ रहें सर्वे भवन तो सुखी कि अगर घर में एक व्यक्ति भी बिमार पढ़ा है ना तो मन नहीं लगता परिवार का कि लगता है कि मन कोई घर में बिमार पढ़ा है तो मन का